चन्माष्ट्रमी की कहानी बहुत समय पहले मथुरा में कंस नाम का एक राजा था जो अपने लालच और अन्याय के लिए बदनाम था अपनी बहन देख की की शादी वसुदेश से करने के बाद आस्मान में से एक भविश्यवानी हुए कंस देवकी और वसुदेव का आठवा पुत्र तुम्हारे अत्याचार का अंध करेगा यह सुनकर गुसे में कंस ने नए विवाहे जोडे को कैद कर लिया एक के बाद एक कंस में देवकी के साथ बच्चों को मार दिया जब देवकी के आठवे बच्चे का जन्म हुआ तो भविश्यवानी की आवाज फिर से आए उस आवाज ने कहा इस बच्चे को यमुना नदी के पार गोकुल ले जाओ और वहाँ पर अपने मित्रण लंद और यशोदा की जन्मी संतान से बदल दो इसकी बाद वसुदेव ने देखा कि उनके हाथों की बेडिया खुल गए उन्होंने जल्दी से अपने बच्चे को उठाया और एक टोक्री में डाल कर चल पड़े कारागर के दरवादे खुद बखुद खुल गए और सारे पहरेदार गहरी नीम में थे जब वसुदेव ने सिर पर टोक्री लिए तूफानी नदी को पार किया तो पानी उनके कंधे से उपर नहीं उठा जब उन्हें परिशानी हुई तो एक दस सिर वाले साब ने छतरी बन बच्चे को बारिश से बचाया वसुदेव को यह सब देखकर समझ आया कि उनका बच्चा कोई मामुली इंसान नहीं था वो दिव्य था नन के घर पर अपने बेटे को रखकर वसुदेव यशोदा की बेटी को लेकर कारागर लोट आये जब कंस वहा पोचा और बच्चे को नुकसान पोचाने की कोशिश की तो बच्चे ने देवी दुर्गा का रूप धारन कर लिया और कहा ही दुष्ट तुझसे माना चाता है बहुत देवकी का आठवा पुत्र जनम ले चुका है और वहा अपनी भविशवानी पूरी करेगा बालक क्रिश्ण ये शोदा द्वारा प्यार से पाले गए और आगे चलकर उन्होंने कंस को मारा और बुराई पर अच्चाय की जीत का प्रतीक बनाया और इसलिए हर साल हम भारत भर में क्रिश्ण का जन्म यानि की जन्माष्टमी मनाते हैं